Bihar की राजधानी पटना में बैंक के रुपयों के गबन का अनोखा मामला सामने आया है। इसमें केंद्र सरकार की टेलीकॉम एजेंसी BSNL के फर्जी लेटर का सहारा लिया गया है। पटना के पीरबहोर थाना इलाके के अशोक राजपथ स्थित भारतीय स्टेट बैंक की शाखा से अंठावन lakh छियासठ हजार रुपए पर्सनल लोन के तौर पर निकाले गए हैं, जिसके लिए आरोपितों ने BSNL का फर्जी न्योता पत्र दिखाकर बैंक अधिकारियों की आंख में धूल झोंका है। बता दें कि इस बाबत बैंक के शाखा प्रबंधक ने पांच लोगों के खिलाफ स्थानीय थाने में केस भी दर्ज कराया है। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है। बता दें कि बैंक से मिली जानकारी के अनुसार गोपालपुर थाने के मोहरपुर गांव निवासी पवन कुमार ने पर्सनल लोन लेने के लिए 16 अप्रैल 2016 को अपना दस्तावेज जमा किया था। उसी समय बैंक ने अपने खाता में लोन के 10 lakh रुपए ट्रांसफर कर दिए थे। पवन ने अपने दस्तावेज में BSNL के न्योता पहचान पत्र की छाया प्रति, पंजाब नेशनल बैंक के खाता का विवरण और फॉर्म 16 भी जमा किए थे। जांच में दस्तावेज फर्जी मिले। वहीं इसी प्रकार फुलवारी शरीफ के ईसोपुर निवासी मनोज कुमार गोस्वामी ने 20 जुलाई 2021 में वेतन पर्ची, BSNL का न्योता पहचान पत्र और फर्जी बैंक स्टेटमेंट जमा करके बारह lakh पचास हजार रुपए खाते में ले लिए। वहीं जब इसका भी जांच हुआ तो सभी पेपर नकली मिले। इसी तरह संजीव लाल 1 जुलाई 2021 को पर्सनल लोन के लिए पवन की तरह दस्तावेज समर्पित करते हुए 15 lakh रुपए का ऋण बैंक से लिए। कुल मिलाकर अंठावन lakh रुपए की गबन का मामला सामने आया है। वहीं अब इसे लेकर के पुलिस जांच में जुटी है। बता दें कि जहां नए नए अलग अलग तरीकों से चोरी की घटनाएं सामने आ रही है, तो वहीं बैंक से गबन करने का ये अनोखा मामला सामने आया है, जिसमें केंद्र सरकार की टेलीकॉम एजेंसी BSNL का सहारा लेकर इतने बड़े गबन को अंजाम दिया गया है। Bureau report, news PR live, Patna.